Hello everyone, स्वागत है आपका आज के हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं AVP Infracon IPO के subscription status and updated GMP के बारे में। हमने इस आईपीओ से रिलेटेड एक डिटेल वीडियो बना रखी है जिसमें हमने कंपनी के बारे में ब्रीफ में जाना था, कंपनी के फाइनेंस को जाना था, कंपनी के केपीआई फैक्टर जैसे कि return on equity, return on capital employ, return on net worth देखा था, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो देखा था। फिर हमने इसके जो डेट्स एंड डिटेल्स होती है कि कब आईपीओ ओपन होने वाला है, कब क्लोज होगा, लिस्टिंग कब होगी, रिफंड कब तक आएगा, इंटीमेशन कब तक मिलेगी, वो सब हमने देखा था। इसके GMP के बारे में बात की थी, इसके जो नेगेटिव एंड पॉजिटिव पॉइंट थे उन सबको कंसीडर करके हमने कंपनी का एक ओवरऑल व्यू पता किया था। तो अभी तो अगर अभी तक किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो मेरा आपको सबसे पहले सजेशन यही होगा कि आप वो वीडियो जाके देख लें ताकि आपको कंपनी का एक ओवरऑल व्यू पता चल जाए और आपको डिसीजन लेने में आसानी रहे। उस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी या आप उसे एंड स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की वीडियो। सबसे पहले चलते हैं इस आईपीओ के सब्सक्रिप्शन स्टेटस पे। एनकोर इन्वेस्टर के लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए हैं eighteen lakh seventy thousand four hundred के और जो बिड आई है वो सेम आई, यानी जितने शेयर्स के ऑफर किए गए थे उतने की ही बिड है। क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन यानी क्यूआईबी कैटेगरी के लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो शेयर्स ऑफर किए गए हैं twelve lakh forty eight thousand के, पर इनके लिए अभी तक किसी भी तरह की एप्लीकेशन नहीं आई है फ्रॉम क्यूआईबी कैटेगरी, यानी जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशन है उन्होंने अभी तक एक भी शेयर्स के लिए एप्लीके मतलब अप्लाई नहीं किया है। जो एनआईआई है उनके लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए हैं nine lakh thirty nine thousand two hundred के और जो बिड आई है वो आई है one lakh ten thousand four hundred की। तो यानी कि ये अभी अंडर सब्सक्रिप्शन चल रहा है, यानी जितने शेयर्स ऑफर किए थे किए गए हैं उतने अभी तक अब जो एप्लीकेशन से बिड है वो अभी तक नहीं आई है। रिटेल के लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए हैं twenty one lakh ninety thousand four hundred के और जो बिड आई है वो आई है sixty two lakh fifty four thousand four hundred की, यानी जो रिटेल कैटेगरी है वो टू पॉइंट एट सिक्स से ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। तो अगर हम अंदाज़ा लगाएं कि भाई कितना ओवर सब्सक्रिप्शन जा सकता है तो मैक्सिमम लोग क्या होते हैं जब ये आईपीओ क्लोज होने वाला होता है तभी अप्लाई करते हैं। जैसे कि आईपीओ कल पंद्रह मार्च को क्लोज होगा तो जो मैक्सिमम लोग होते हैं वो तीन से पाँच बजे के बीच में ही इस आईपीओ में अप्लाई करते हैं। तो अगर किसी का सब्सक्रिप्शन सौ चल रहा होता है तीन सौ पहुँच जाता है, दस चल रहा होता है तो सौ पहुँच जाता है। तो उस बेसिस पर अगर हम अंदाज़ा लेंगे इसका सब्सक्रिप्शन कितना जा सकता है, तो जैसे कि अगर इसका अभी जो two point eight six retail category subscription चल रहा है तो मुझे ऐसा लगता है कि जो इसका सब्सक्रिप्शन है फिफ्टी या हंड्रेड के बीच में रहेगा, उससे ज़्यादा जाने के चांसेस कम है। पर हो सकता है कि अगर इसका आगे जाके GMP में कोई बदलाव आता है, मार्केट कंडीशन इंक्रीज होती है तो हो सकता है और भी आगे चल जाए। अभी जो कंडीशन चल रही है उस बेसिस से मुझे लगता है कि पचास से सौ के बीच में इसका सब्सक्रिप्शन रहने वाला है। चलिए अब बात करते हैं इस कंपनी के GMP की। नौ मार्च दो हज़ार चौबीस को जो उसका GMP था वो था थर्टी रुपीज़ का, in terms of percent forty percent का। दस मार्च और ग्यारह मार्च को भी इसको जो GMP था वो थर्टी रुपीज़ था, यानी फोर्टी परसेंट इसका GMP था।
12 मार्च 2024 को दस रुपये से इसका GMP कम हो गया, जो रह गया twenty six point six seven percent का। तेरह मार्च 2024 को जो इसका GMP चल रहा है, जब ये आईपीओ ओपन हुआ उस समय जो इसका GMP चल रहा था वो चल रहा था ट्वेंटी रुपीज़ का, इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज twenty six point seven six seven percent. चौदह मार्च 2024 जब वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका करंट GMP चल रहा है वो चल रहा है twenty six point six seven percent. तो अगर हम एक प्रॉफिट का अंदाज़ा लगें कि अगर ये इसी जो GMP चल रहा है twenty six point six seven percent, अगर इसी GMP पर ये मार्केट में लिस्टेड होता है तो हमें कितने तक का प्रॉफिट हो सकता है। तो जिससे कि इसका इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का, अगर हम इसमें twenty six point six seven percent G M P add कर दें तो हमें लगभग थर्टी टू थाउजेंड यानी राउंड ऑफ लेंथ थर्टी थाउजेंड के आसपास का प्रॉफिट होगा अगर ये इसी प्राइस पर, इसी एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग पर, इसी GMP पर मार्केट में लिस्टेड होता है तो। पर ऐसा नहीं होता है, अभी जो मार्केट कंडीशन चल रही है उस बेसिस पे मुझे नहीं लगता कि twenty six point six seven percent पे इस मार्केट में लिस्टेड होने वाला है। तो चलिए अब हम फाइनली एक बार देख लेते हैं कि क्या हम इस आईपीओ में अप्लाई करने वाले हैं या नहीं। जब हमने इसकी डिटेल वीडियो देखी थी तो उसमें जो नेगेटिव पॉइंट था, एक तो ये था कि इसका जो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो है वो नेगेटिव जा रहा है, और सेकंड नेगेटिव पॉइंट हमने अभी देखा है कि जो क्यूआईबी कैटेगरी है उनमें से किसी ने भी शेयर्स के लिए एप्लीकेशन नहीं की है, और उसका जो अभी GMP चल रहा है वो क्या चल रहा है twenty six point six seven percent. जैसे कि एक S M E I P O, S M E I P O जो होते हैं वो हायर रिस्क वाले होते हैं, तो अगर आपको जीरो परसेंट रिस्क लेना है तो ही अप्लाई करें जब किसी का GMP हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो। अगर हंड्रेड परसेंट से थोड़ा सा भी GMP कम होता है तो उसमें रिस्क के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आप जितने जितने रिस्क लेना सकते हैं उस उस बेसिस पर आप आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। अभी जो इसका GMP चल रहा है क्या चल रहा है twenty six point six seven percent, और अभी जो मार्केट कंडीशन है वो काफ़ी डाउन चल रही है। तो अगर किसी का GMP सौ परसेंट है और जिसकी लिस्टिंग होने वाली हो तो वो बीस बीस परसेंट पे भी लिस्टिंग हो रहे हैं। आपके लिए एक एग्जांपल बता सकते हो सोना मशीनरी का, जब वो आईपीओ ओपन हुआ था, जब आईपीओ क्लोज हुआ था, तब उसका GMP ninety two hundred percent के बीच में था, पर जब उसकी लिस्टिंग हुई तो वो ही नेगेटिव पे। तो अभी जो मार्केट चल रहा है उस कंडीशन के बेसिस पे इसका जो GMP हो सकता है कि नेगेटिव में इसकी लिस्टिंग हो जाए, पर अगर मार्केट का कंडीशन में थोड़ा सा सुधार आता है तो हो सकता है कि ये दस बीस परसेंट या फिर पाँच सात परसेंट के आसपास के GMP पे लिस्टेड हो जाए। तो मेरा अगर मैं डिसीजन बताऊं कि क्या मैं इस आईपीओ में अप्लाई कर रही हूं या नहीं, जी नहीं, मैं बिल्कुल भी इस आईपीओ में अप्लाई नहीं करने वाली हूं, क्योंकि इसका जो GMP अभी वो twenty six point six seven percent है, हायर रिस्क वाला ये आईपीओ मुझे लग रहा है, तो उस बेसिस पे मैं इस आईपीओ में अप्लाई नहीं कर रही हूँ। पर हो सकता है कि आगे जाके इसकी कंडीशन सुधर जाए तो मैं तभी इस आईपीओ पे एक और वीडियो लेकर आऊँगी जब ये आईपीओ क्लोज होने वाला होगा, जब या तो इसका GMP हंड्रेड परसेंट से ऊपर हो या फिर जो अभी मैंने डिसीजन लिया है कि मैं इस आईपीओ में अप्लाई नहीं कर रही हूँ, अगर उसमें कोई चेंजेस होंगे तो ही मैं आपको आईपीओ अपडेटेड वीडियो लेकर आऊँगी। अगर मैं वीडियो नहीं लेकर आ पाऊँगी तो अगर कभी किसी रीज़न से मैं अपडेट आपको वीडियो नहीं डाल पाऊँ तो मैं आपको जो पोस्ट होता है कम्युनिटी के थ्रू जो रिटर्न पोस्ट होता है तो वहाँ पर मैं आपको अपडेट कर दूंगी बाय राइटिंग। तो उन चीज़ों से अपडेटेड रहने के लिए तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, ताकि अगर कभी मेरा कोई डिसीजन चेंज होता है या फिर कोई अपडेशन आती है तो आप उन अपडेशन से अपडेटेड रह सके और सही से सही डिसीजन ले सके लास्ट टाइम तक भी। तो मेरा फाइनल डिसीजन मैंने आपको बता दिया है, मैं इस आईपीओ में अप्लाई नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे ये हायर रिस्क वाले अभी जो मार्केट कंडीशन चल रही है उस बेसिस पे ये हायर रिस्क वाले आईपीओ लग रहे हैं, तो मैं अभी इन आईपीओ से थोड़ा सा दूर रहूँगी, अभी मैं इस आईपीओ में अप्लाई नहीं करूँगी।
अगर आप रिस्क लेने के लिए तैयार है तो आप बिल्कुल बेशक अप्लाई कर सकते हैं। मैं इस रिस्क नहीं लेना चाहती, इसलिए मैं इस आईपीओ में अप्लाई नहीं कर रही हूँ। तो आज की वीडियो में यहीं पर समाप्त करती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। And thank you so much for watching my video.